Hello everyone, once again welcome to Untold Concepts. Hope you guys are absolutely fine. बिल्कुल आग लगाने वाले तरीके से आप लोग प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो Sainik School एंट्रेंस एग्जाम देना चाह रहे हैं, स्पेशली क्लास नाइन्थ वालों के लिए ये वीडियो स्पेशल होने वाली है, ठीक है। क्योंकि कई सारे बच्चों के डाउट है कि सर हमने अभी अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करी है तो क्या हम एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, हमें क्या क्या करना चाहिए कि हम अपना बेस्ट से बेस्ट कर सकें, राइट। तो वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। अगर आप चैनल पे नए हो तो आप एक बार सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को प्रेस जरूर करना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, अगर करोगे तो, वरना देख लेना और जो करना है कर लेना, ठीक है। जो गाइस जो देखो, अगर मैं Sainik school all India Sainik school entrance exam जो कि अभी होने वाला है, डेट आपको पता होगी नाइन्थ जनवरी को होने वाला है, ठीक है। नाइन्थ जनवरी को होने वाला, स्पेशली मैं क्लास नाइन्थ की यहाँ पे बात करने वाला हूँ और बिल्कुल यहाँ से आपको फायदा जरूर होगा, ठीक है। डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ यहाँ से सीखने को मिल जाएगा, ठीक है। <clears throat> अब देखो जो हम पे टाइम बचता है, टाइम आपका नाइन जनवरी को पेपर होना है, ठीक है। आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आज आपका ट्वेंटी सेवन है, ट्वेंटी सेवन अक्टूबर है, तो हम रफली मान लेते हैं कि हम <clears throat> एक नवंबर से मानते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ एक नवंबर से मैं मानता हूँ, ठीक है, और एक ही महीना बच जाएगा, है ना। <laughs> चलो दो, दो महीने, एक नवंबर हो गया, एक दिसंबर हो गया, ठीक है। एक नवंबर टू अगर मैं जनवरी तक भी मान लेता हूँ, दो महीने आपके पास है, एक नवंबर हो गया, एक दिसंबर हो गया, मतलब साठ दिन का मैं पूरा डेटा लेके चलता हूँ, ठीक है। साठ डेज आपके पास है, एक नवंबर एक दिसंबर, साठ दिन आपके पास है। पहली बात तो देखो, एक रियलिटी बता रहा हूँ, अगर आप लोगों के ना बेसिक चीजें क्लियर नहीं है, मान लो आपको इसको लिखा नहीं आ रहा, नॉर्मल चीजें नहीं आ रही, H C F L C M नहीं आ रहा है ना, स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट नहीं आ रहा, जैसे नॉर्मल एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के आपके बेसिक नहीं पता है कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में क्या लाइक टर्म होते हैं, क्या अनलाइक टर्म होते हैं, कैसे उन्हें ऐड करते हैं, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का बेसिक नहीं है, साइंस एस एस टी वगैरह में भी आपके बेसिक चीज़ें आपको कुछ पता नहीं है कि लाइट क्या होती है, <clears throat> है ना, फोर्स क्या होता है, फिर तो आप वही वाले बच्चे होंगे कि वो वाली वीडियो देखनी है कि पांच important question, ten important question कि पक्का ये आएंगे, ठीक है। <laughs> तो वो चीज़ नहीं करनी है। तो हम पे अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं तो थोड़ी आपको यहाँ बहुत ज़्यादा एफर्ट करना होगा, और अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको बहुत ही ज़्यादा यहाँ हेल्प होने वाली है, ठीक है। तो देखो जो साठ दिन आपके बचते हैं, अब हम इसे सब्जेक्ट वाइज देखते हैं। एक तो गाइज हम पे जो मैथ है, मैथ आपका मेन है, है ना, मैथ तो आपका मेन है। मैथ के बाद अगर हम बात करें बाकी तो सब सेम है, एक इंग्लिश हो गया, एक आपका इंटेलिजेंस हो गया, एक आपका इंटेलिजेंस हो गया, एक आपका साइंस हो गया एंड एक आपका एसएसटी हो गया, राइट। One two three four five, five यहाँ पे है और हम पे साठ दिन है। और मैथ आपको पता है गाइस टू हंड्रेड मार्क्स की आती है, ये twenty five marks, sorry fifty marks, ये 50 मार्क्स, ये 50 मार्क्स, ये 50 मार्क्स, ठीक है। टोटल आपका हो जाएगा कितना, 400। अब मैथ का वेटेज आपको दिख रहा होगा, मैथ में वेटेज ज़्यादा है और मैथ की प्रैक्टिस भी हमें बहुत ज़्यादा करनी होती है। एक ही दिन में एक ही बारी में एक ही क्वेश्चन करके नहीं होगा, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करना पड़ेंगे, बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसीलिए बोला अगर मैथ में आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो ये बहुत टफ होने वाला है आपको, लेकिन फिर भी आप एग्जाम दे देना, अपना हंड्रेड परसेंट दे दे। डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ, रियलिटी बता रहा हूँ, क्योंकि Untold Concepts हमेशा आपको रियलिटी जेन्युइन चीज़ें बताता है, राइट। अब अगर आप इन सब्जेक्ट को इन 60 दिन में भी कैटेगराइज करते हो, या देखो अगर आप में वो डेडिकेशन है, वो आग अगर आपके अंदर है कि भाई मुझे एग्जाम निकालना ही निकालना है, तो आप अपने पूरी दिन रात एक कर दोगे। मैंने टाइम टेबल, टाइम टेबल भी आपको बताया था। तो अगर आप इन 2 महीनों को बिल्कुल खतरनाक तरीके से इस एग्जाम के लिए निकाल सको तो फिर तो एग्ज़ाम डेफिनेटली निकल जाएगा, है ना। चाहे आप किस लेवल पे हो वो डिपेंड नहीं करता है, है ना। हम चाहे जिस लेवल पे हो, जिस कंडीशन में, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे अंदर जुनून होना चाहिए, वो आग आपके अंदर होनी चाहिए कि भाई मैं करूँगा। चाहे आप जीरो, हर किसी की शुरुआत जीरो से होती है गाइस, कभी डिमोटिवेट नहीं करना है। मैथ ही जीरो से स्टार्ट होता है, समझ पा रहे हो ना। जो मैथ होती है वो जीरो से ही स्टार्ट होती है, तो हमें भी जीरो से स्टार्ट करना होता है, धीरे धीरे फ्लो बनाना होता है, आगे चढ़ना होता है। एक ही बारे में सब कुछ नहीं होता, पेशेंस के साथ, मेहनत के साथ सब कुछ मिल जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, राइट। तो इन 60 दिन में आपको या तो अपने आप को पूरा डेडिकेट कर दो, कमरे के अंदर बंद कर दो कि भाई मुझे एग्जाम निकालना है, और डेफिनेटली फिर आप एग्जाम निकाल जा निकाल दोगे, ठीक है। अब देखो गाइज, अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप क्या करो, आप सीधे क्वेश्चन की प्रैक्टिस पर चले जाओ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखो, उनमें देखो किस हिसाब से क्वेश्चन है, आपको इजीली वहां से फायदा हो जाएगा, राइट। या अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो गाइज फिर आपको एक मैं बता सकता हूँ, अब आप अपने आप से तो कर नहीं पाओगे, क्योंकि अगर आप अपने आप से कर पाते तो पहले ही कर चुके होते। तो आपको क्या करना है, मैथ की प्लेलिस्ट हमने बना रखी है, मैथ की प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आप चैनल पे जाओगे, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी मैथ की, math for class 9 Sainik School, देख लेना कई सारी है वहाँ, ठीक है। तो उसमें कम से कम 80-90 वीडियोस होंगी। जियोमेट्री वाला पोर्शन चल रहा है, मेंसुरेशन मुझे करवाना है, बाकी कंप्लीटेड है, ठीक है। आप वहाँ से इन वीडियो को सीक्वेंस वाइज देखो, मैंने पूरा थंबनेल पे नंबर डाल रखे हैं 1 2 3 4 5 6, तो आप इनको सीक्वेंस से जितनी जल्दी हो सके इनको कवर कर लो, उसके बाद आपको ऐसा करना डेफिनेटली आपको फायदा होगा। मैथ आपका बिल्कुल प्रिपेयर हो जाएगी, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। उसके बाद आप जो भी बुक आपके पास है, पहले उनसे होता कुछ नहीं है, ठीक है, लेकिन उन पेज को जो भी बुक है, चाहे स्कूल की बुक हो, स्कूल का जरूर पढ़ो, उसके क्वेश्चन जरूर करो, एंड ऑब्वियसली स्कूल का तो आप कर ही रहे होंगे, है ना। तो साइड बुक अपने पास जो भी होगी उसके हमें कर लेना है, राइट। तो मैथ आपसे यहाँ से हो गई। अगर मैं बात करूँ साइंस की, साइंस का 80% मैंने कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। उसमें सिर्फ 2-3 चैप्टर है जो कि बायो के हैं, और बिल्कुल कॉन्सेप्ट वाइज इजीली आपको क्वेश्चन भी समझ आ जाएंगे कैसे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। एक बार देख लेना प्लेलिस्ट में जाके, ठीक है। या मैं एक काम करूँगा, प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देने का ट्राई करूंगा, सारी प्लेलिस्ट का मैथ हो वो हो, ठीक है।
ये हो गया आपका। इसके बाद अगर हम एसएसटी की बात करें तो एसएसटी गाइस अभी हमारा चल रहा है काफ़ी पीछे, अभी हम एसएसटी में हैं, एसएसटी हमारा चल रहा है, सोच रहा हूँ इस पर भी जल्दी मैं इन चीज़ों को खत्म कर दूँ, ठीक है। देखो एसएसटी में क्या होता है ना, सिलेबस बहुत ज़्यादा है, हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, सिविक्स है, हिस्ट्री में अभी मिडिवल हिस्ट्री आपके पास, रिवोल्ट आपके पास तो खैर मॉडर्न हिस्ट्री है, तो जल्दी से वो भी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। बिल्कुल मज़ेदार तरीके से आप लोग पढ़ने वाले हो, तो एसएसटी भी हो जाएगा। बात आती है इंग्लिश और रीजनिंग की। अब इंग्लिश भी मुझे पता है मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स के जो आपके पास स्कूल में तो ग्रामर होती है ना, तो ग्रामर आपका वहाँ से कंप्लीट हो चुका होगा, है ना। इंग्लिश आपका ग्रामर नॉर्मल वगैरह चीज़ें होंगी, चीज़ें कंप्लीट होंगी। बाकी मैं बोल रहा हूँ पेपर को एनालिसिस करो, पेपर को देखो कि कैसे कैसे पैसे जा रहे हैं, क्या आ रहे हैं, कैसे सिनोनिम, एंटोनिम, वोकैबुलरी वगैरह, ये सारा आपको पूरा मतलब एक आइडिया आ जाएगा। अदरवाइज Untold Concepts आपके साथ है, सब कुछ करवाएगा अभी आपको, ठीक है। इंग्लिश यहाँ से हो जाएगी, रीजनिंग मैं करवा रहा हूँ अब, ठीक है। बाकी मैं ये भी करूँगा, लेकिन क्या पता ना हो, टाइम कम है हम पे, मैं अपना हंड्रेड परसेंट देने देता ही रहता हूँ, आपको पता है हर दिन आपको वीडियो आती है, ठीक है। फिर मुझे ऑफलाइन क्लासेस लेनी होती हैं, फिर भी मैं आप लोगों के लिए टाइम निकालता हूँ, ठीक है। और आप लोग पढ़ो पढ़ो पढ़ो, ठीक है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई, मैथ आपका हो जाएगा, एसएसटी साइंस आपका हो गया, रीजनिंग में भी एक दो वीडियो आई थी, इंग्लिश का भी मैं देखता हूँ, कुछ करता हूँ, ठीक है। अब वो आप पे डिपेंड करता है गाइस, आप इस पेज को कितनी जल्दी कवर करते हो। साठ दिन है आपके पास, ठीक है। ये उनके लिए जिनके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, वो यहाँ से जिन, जिनके क्लियर है वो वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड में देखो और जल्दी जल्दी आगे प्रोसेस करो, या कहीं से भी देखो यार, चाहे सीधे बुक पढ़ो, अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, आप सीधे बुक पे जाओ, क्वेश्चन प्रैक्टिस पे जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आप, लेकिन प्रिपरेशन ऐसे ही आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। और प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने एक बार कॉन्सेप्ट पढ़ा, उसके बाद प्रैक्टिस पे जाओ, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना उतनी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। और यार ये देखो, ये ऐसा टाइम है ना कि अपने आप आपके अंदर एक आग पैदा हो रखी होगी हल्की सी, बस आप उसे चिंगारी नहीं दे पा रहे हो, मतलब उस आग को जलाना, उस आग को और फैलाना है आपको, ठीक है। आग फैल गई तो ऑब्वियसली बिल्कुल आपको खतरनाक तरीके से आपको फायदा होने वाला है। आप लोग ट्राई नहीं कर रहे हो ना। हाँ, अगर आपको वहां नहीं जाना, अगर आपके अंदर डेडिकेशन नहीं है, मतलब आपका वो गोल नहीं है, वो ड्रीम नहीं है, वो एम नहीं है, तो फिर तो कोई कुछ पढ़ने का कोई मतलब नहीं है ना। लेकिन अगर आपका एम है भाई मुझे वहां जाना है, तो आपको सपोर्ट करने के लिए मैं हूँ, डेडिकेशन आपको दिखाना है, डिसिप्लिन आपको दिखाना है, सेल्फ डिसिप्लिन होना चाहिए। अपने आप को चैलेंज दो कि मैं आज ये चैप्टर करूंगा तो करूंगा, आई कि मैं कुछ नहीं करने वाला, मुझे ये करना है तो करना है, ठीक है। चलो, तो यहाँ से आपका साठ दिन में आप इन सा-, अब देखो साठ दिन को अगर आप डिवाइड करना चाहोगे ना, ठीक है, तो इनको आप अलग-अलग स्लॉट में डिवाइड कर लो। वैसे तो मैं यही कहूँगा कि आप एक बारी में अगर आप सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पढ़ोगे, आई मीन अगर आप इसको डिवाइड करते हो कि भाई मुझे दस दिन मैथ पढ़नी है, दस दिन वो पढ़नी है, तो आपका रिवीजन नहीं हो पाएगा, आप पीछे का भूल जाओगे। तो हर एक या, या तो आप दो तीन दिन का बना दो कि भाई मुझे दो दिन मैथ पढ़नी है, दो दिन वो पढ़नी है। देखो मैं खुद भी आपको बना सकता था कि इतने दिन ये करो, पूरा प्रॉपर टाइम टेबल, अगर आप लोगों को चाहिए वो टाइम टेबल तो बता देना कमेंट करके, मैं जरूर बनाऊंगा। अभी इसलिए नहीं बता नहीं, नहीं बना रहा हूँ क्योंकि हर किसी स्टूडेंट की अपनी अपनी एफिशिएंसी होती है, अपनी अपनी हैबिट होती है, अपना अपना तरीका होता है ना, तो वो उस हिसाब से करेगा। अदरवाइज अगर आपको चाहिए तो डेफिनेटली बताना, मैं इन 60 दिन को जल्दी से पूरे इस जो इस सब्जेक्ट वाइज इनमें कन्वर्ट करूंगा कि कैसे आपको तैयारी करनी है, और डेफिनेटली गारंटीड गाइज बोल रहा हूँ आपको कुछ वहाँ से डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। तो एक बार बता देना अगर ये आपको चाहिए होगा तो। ओके, तो यहाँ से आपको ऐसी पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी। और मेन चीज़ मैंने बोला, मैं एक चीज़ बार बार बोलता हूँ, प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर एनालिसिस करना है कि किस हिसाब से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, आपको इजीली वहाँ से फायदा हो जाएगा। और ज़्यादा टफ नहीं है गाइज, मैथ आपने स्कूल में पढ़ी है, ये सब सब कुछ तो आप स्कूल में पढ़ते हो ना, तो दिक्कत कहाँ आ रही फिर आपको, बस उसे थोड़ी सी और आगे फ्लो बढ़ाना है, थोड़ी हैबिट अपनी रखनी है, ऑब्वियसली सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बाकी Untold Concepts आपके साथ है, दिक्कत कहाँ आने वाली है, ठीक है। आप बस इतना करो, आपको बस डेडिकेशन दिखाना है कि हाँ सर हम करना चाह रहे हैं, हम करना चाह रहे हैं, ठीक है। और एक इन्फॉर्मेशन और है, अगर आप ऑनलाइन क्लास चाह रहे हो ना तो टीचमिंट पे डेली नाइट में क्लास होती है, ठीक है, 12-13 बच्चों का बैच चल रहा है, तो डेली क्लास होती है, ठीक है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। वहाँ हम प्रॉपर मैं आपको स्ट्रेटजीज के साथ साथ प्रैक्टिस वगैरह सब कुछ करवाते रहता हूँ ना। इन 2 महीनों में अगर आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे ऑब्वियसली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और टीचमिंट पे मैं आपको बिल्कुल बेसिक हर चीज़ कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं गाइज, कोई भी सेशन कोई भी डाउट होगा तो जरूर बताना, कैसा लगा ये वो भी बताना, और डेफिनेटली आपको यहाँ से फायदा होगा लास्ट 2 महीने, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए स्ट्रेटजी नए कॉन्सेप्ट के साथ। सीखते रहिए Untold Concepts के साथ। Wish you all the very best, be happy. And एक चीज़ याद रखना दोस्तों, अगर कल सर उठा के चलना है तो आज सर झुका के पढ़ना ही होगा। Okay, be happy.